Dear students, welcome in RSK Maths Monitor. Chapter हमारा eighth trigonometry, introduction to trigonometry, exercise 8.1 sum number two करेंगे आज हम। इन फिगर 8.13 के अंदर हमने फाइंड वैल्यू फाइंड आउट करनी, टेंजेंट पी माइनस में कोट आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी। अब फिगर में सबसे पहले देखिए हमारे पास फिगर है जहाँ पे क्यू पे राइट ट्रायंगल है, 90 डिग्री का एंगल बना हुआ है। अब इसमें ये लेंथ गिवन है 12 सेंटीमीटर। इस ट्रायंगल के अकॉर्डिंग अब यहाँ से हमारे पास ये हाइपोटेन्यूज है 13, थर्ड साइड हमारे पास अननोन है। सबसे पहले राइट ट्रायंगल्स में हम तीनों साइड्स को फाइंड आउट करते हैं। दो साइड गिवन है, एक साइड फाइंड आउट करेंगे तो बाय पाइथागोरस, बाय पाइथागोरस की हेल्प से हम सबसे पहले तीनों साइड फाइंड आउट करते हैं। दो साइड हैं ऑलरेडी, थर्ड साइड भी फाइंड आउट करेंगे। इसमें हमारा क्या होता है, H square equal to P square plus में बी स्क्वेयर। सबसे लॉन्गेस्ट साइड का स्क्वेयर किसके इक्वल होता है, स्मॉलेस्ट दोनों साइड की स्क्वेयर्स के सम के इक्वल होता है। अब यहाँ से हाइपोटेन्यूज हमारे पास क्या है, 13 का स्क्वेयर, परपेंडिकुलर हमारे पास क्या है 12, 12 का स्क्वेयर और बेस हमारे पास नहीं गिवन तो बी स्क्वेयर। 13 का स्क्वेयर करेंगे, 13 को 13 से मल्टीप्लाई 169, 12 को 12 से मल्टीप्लाई 144 और बी स्क्वेयर प्लस में बी स्क्वेयर। अब हम बी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे बेस की, तो यहाँ से इसको मूव करेंगे राइट हैंड से लेफ्ट हैंड की तरफ, 169 माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस का इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा बी स्क्वेयर। इसमें से माइनस करेंगे 5 और 6 में से 4 गए 2, 25 equal to B square. B square है तो 25 किसका स्क्वेयर, 5 का स्क्वेयर, तो बी स्क्वेयर। दोनों साइड पावर इक्वल है तो बेस भी इक्वल है, यानी बी की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, 5 सेंटीमीटर। ये हमारे पास हो गई 5 सेंटीमीटर। अब हमने फाइंड आउट करने रेशो, ये Trigonometry के रेशो हैं। अब वही हमारे पास पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले और सोना चांदी तोले। अब हमारे पास टेंजेंट की वैल्यू क्या होती है, टेंजेंट पी, टेंजेंट पी की वैल्यू भी हमारे पास पी बाय में बी होगी। अब पी यानी सामने वाला एंगल, अब देखो पी का मेंशन है, जिस भी एंगल का मेंशन हो तो उसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर की तरह रिएक्ट करती है। यानी हमारा यहाँ से एंगल बना हुआ, यहाँ से हम देख रहे हैं तो ये हमारी हाइट बनती है। हाइट मतलब स्ट्रेट हाइट, परपेंडिकुलर हाइट। तो इसमें परपेंडिकुलर हमारे पास क्या हुआ, 5 सेंटीमीटर, और उसके साथ वाली जिस एंगल के बारे में मेंशन उसके साथ वाली एडजेसेंट साइड होती है हमारी बेस की तरफ, तो बेस हमारे पास क्या है 12। ये हमारे पास टेंजेंट पी की वैल्यू हुई। अब हमने निकालनी है कोट एंड are. अब टेंजेंट का अपोजिट होता है रेशो जो फाइंड आउट की वैल्यू होती है बी बाय में पी। टेंजेंट हमेशा कोट टेंजेंट का रिवर्स होता है, तो ये पी बाय बी है तो बी बाय पी होगा। लेकिन यहाँ देखना है कि किस एंगल का मेंशन है, कहाँ पे हम खड़े हैं। यहाँ से आर, अगर आर यानी आर एंगल का मेंशन है तो यहाँ से हम देख रहे हैं तो हाइट ये काम करेगी। अब इसमें it means base है फाइव, बेस क्या है फाइव, तो यहाँ base five, perpendicular straight height क्या है हमारी ट्वेल्व, तो यहाँ भी फाइव बाई ट्वेल्व, यानी कोट आर की वैल्यू भी फाइव बाई ट्वेल्व हुई, टेंजेंट पी की वैल्यू भी हमारे पास फाइव बाई ट्वेल्व हुई। अब यही वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे, five by twelve cot tangent P की वैल्यू माइनस कोट आर की वैल्यू फाइव बाई में ट्वेल्व, दोनों सेम है, साइड डिपॉजिट हैं तो कैंसिल आउट, रिजल्ट हमारा आपको क्या हुआ zero is our answer. Now question number third देखते हैं। If sine A, sine A की वैल्यू है। अब सबसे पहले तो साइन हमारे पास बनता कैसे है, वही सेम पंडित बद्री प्रसाद हर साइन हमारे पास क्या है पी बाय एच, तो यहाँ से पी बाय एच साइन की वैल्यू है। अब साइन की वैल्यू गिवन है थ्री बाय में फोर, it means यहाँ से देखो क्लियर है कि अब परपेंडिकुलर किसके ऊपर है, परपेंडिकुलर हम यहाँ ए को छोड़कर किसी के ऊपर भी ले सकते हैं। यहाँ से मान लो बी लिया और यहाँ हमने सी लिया, एंगल ए का मेंशन है तो सामने वाला एंगल हम ए ही ले, कर लेते हैं, ए बी सी। इस तरह से हम अपनी ट्रायंगल्स को बना लेते हैं। अब ये इसके सामने वाली it means perpendicular ये हमारे पास और बेस उसके साथ की साइड है और ये थर्ड लैंगो साइड हमारे पास हाइपोटेन्यूज है। फिगर को आपने ये क्वेश्चंस फिगर के अकॉर्डिंग है, जितना आप इसको फिगर में क्लियर करोगे उतना आपको क्लियर होगा क्वेश्चन। यानी जिस एंगल का मेंशन हो it means वहाँ से ही एंगल बन रहा है, वहाँ से हम ऑब्जर्व कर रहे हैं तो हाइट हमारे सामने वाली हाइट बनती है, परपेंडिकुलर हाइट, स्ट्रेट हाइट। अब देखें इसमें पी, पी की वैल्यू क्या है थ्री, it means ये थ्री सेंटीमीटर। एच हाइपोटेन्यूज की वैल्यू हमारे पास क्या है फोर, it means ये फोर सेंटीमीटर। अब थर्ड साइड हमें बेस फाइंड आउट करना है। साइड्स का राइट ट्रायंगल में साइड्स निकालना एक, एक ही तरीका होता है, बाय पाइथागोरस, बाय पाइथागोरस की हेल्प से हम निकालेंगे। क्या होता है H square equal to P square plus में बी स्क्वायर। हाइपोटेन्यूज हमारे पास क्या है यहाँ पे फोर का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर हमारे पास क्या है थ्री का स्क्वायर और प्लस में बेस हमारे पास बी ही है, इसको हम फाइंड आउट करेंगे। अब इसमें फोर का स्क्वायर सिक्सटीन इक्वल टू थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस में बी स्क्वायर। मूव करेंगे राइट हैंड से लेफ्ट हैंड के सिक्सटीन माइनस में nine equal to B square. Sixteen में से नाइन गए seven equal to B square. ये किसी नंबर का स्क्वायर नहीं है तो जब इस तरह से हो तो हमने ओनली बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी, तो स्क्वायर रूट बोथ साइड, दोनों साइड हम स्क्वायर रूट करेंगे तभी हमारा स्क्वायर रूट करते दोनों साइड, स्क्वायर रूट से हमारा अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, तो बी की वैल्यू हमारे पास क्या हुई, रूट सेवन, ये हमारे पास हो गई रूट सेवन। अब हमने देखें क्या निकालना है, cos A, cos A, sine A की वैल्यू हमारे पास देखो कोस ए क्या होता है, बी बाई में एच, बी बाई में एच, और टेंजेंट ए हमारे पास, टेंजेंट ए हमारे पास क्या होता है, पी बाई में बी। पन, अब इसमें देखें बेस हमारे पास क्या है, फिगर में देखेंगे बेस हमारे रूट सेवन और बाई में फोर, यहाँ से पी हमारे पास थ्री और यहाँ बेस क्या है रूट सेवन, तो this is our answer. Now question number four given है fifteen cot A equal to eight. सबसे पहले यहीं से हम निकाल लेते हैं cot A equal to eight, यहाँ फिफ्टीन मल्टीप्लाई में यहाँ पे डिवाइड में हो जाएगा। अब यहाँ से कोट किसका रिवर्स होता है, टेंजेंट का रिवर्स होता है, टेंजेंट ए का रिवर्स है कोट, यानी टेंजेंट की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, पी बाय में बी, तो कोट की वैल्यू हमारे पास क्या हुई, बी बाय में पी, ये हमारी कोट ए की वैल्यू है। यहाँ से कोट बी बाय में पी यानी एट बाय में फिफ्टीन, यहाँ से क्लियर होगा कि हमारे पास एट बेस है और परपेंडिकुलर हमारे पास फिफ्टीन है। अब फिगर के अंदर देखते हैं, यहाँ से ए, it means जो अपोजिट साइड है एंगल ए का मेंशन है, तो परपेंडिकुलर हाइट के सामने हम एंगल ए ही लेंगे। ये हमारी बी हो सकती है और ये हमारी सी हो सकती है, ठीक है। सबसे लॉन्गेस्ट साइड हमारे पास बी और सी होगी। अब इसके अकॉर्डिंग बेस क्या है हमारे पास एट सेंटीमीटर और पी हमारे पास क्या है फिफ्टीन सेंटीमीटर। It means हमारी हाइपोटेन्यूज हमारे पास नहीं है। सबसे पहले इसमें हम साइड ही फाइंड आउट करते हैं। साइड हमारे पास आपको क्लियर भी होगा कि बाय पाइथागोरस ही हम साइड निकालेंगे। राइट ट्रायंगल में हमेशा पाइथागोरस का ही यूज होता है, कभी भी साइड निकालनी हो तो पाइथागोरस का यूज होता है। H square equal to P square plus में बी स्क्वेयर। अब यहाँ से एच की हमने वैल्यू फाइंड आउट करनी है। पी हमारे पास फिफ्टीन का होल स्क्वेयर और बेस हमारे पास एट का होल स्क्वेयर। फिफ्टीन का whole square one two hundred twenty five और एट एट द सिक्सटी फोर। यहाँ से नाइन एट और टू, ये हमारे पास होगा सेवनटीन का ये हमारे पास बनता है सेवनटीन का whole square. H square equal to two eight nine, या तो नाइन किसमें आता है, या तो थर्टीन में आता है, या फिर सेवनटीन में आता है। तो थर्टीन में तो वन सिक्स नाइन होता है और सेवनटीन, तो हम इस तरह से चेक कर लेते हैं। लास्ट डिजिट से हम आइडिया लगाते हैं कि किसके आसपास होगा। तो यहाँ से ये सेवनटीन के आसपास, सेवनटीन का ही होल स्क्वायर है क्योंकि यहाँ पे थर्टीन का तो वन सिक्स नाइन होगा। तो ये सेवनटीन को टू टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास, हम मल्टीप्लाई करके भी इसको चेक कर सकते हैं। बोथ साइड पावर इक्वल है तो एच की वैल्यू हमारे पास क्या हुई सेवनटीन, बेस भी इक्वल हो गए। यहाँ से एच की वैल्यू हमारे पास हो गई सेवनटीन। जो हमें फाइंड आउट करते जाए वो हम फिगर में मेंशन करते जाए। अब देखिए हमने क्या निकालना है, साइन ए। साइन ए क्या होता है हमारे पास पी बाय में एच, और सीकेंट ए, सीकेंट किसका उल्टा होता है, कोस का रिवर्स होता है। कोस हमारे पास क्या होता है बी बाय में H, cos B by H है तो सीकेंट उसका अपोजिट होता है तो एच बाय में बी, इसका रिवर्स होता है। अब यहाँ से देखें साइन ए की वैल्यू, पी हमारे पास क्या है परपेंडिकुलर फिफ्टीन और एच हमारे पास क्या है सेवनटीन, और यहाँ से एच हमारे पास सेवनटीन और बी हमारे पास क्या है एट। तो ये हमने वैल्यू फाइंड आउट करनी थी। This is our answer. Dear students, if you like our video then like and share the video and also subscribe the channel. Thank you.